Hello everyone, Tarot with M Singh में मैं अपने सभी व्यूवर्स का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। हमेशा की तरह संडे को मैं आ गई हूँ अनएक्सपेक्टेड न्यूज़ की रीडिंग लेकर। देखते हैं आने वाले हफ्ते में ऐसा क्या हो सकता है जो बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड हो, जो आपने सोचा भी ना हो और वो चीज़ें घटित हो जाएं। सो, शुरू करते हैं। यहाँ पर मैं ये तीन डेक्स यूज़ करूँगी। मेजर अरकाना हमेशा की तरह हम लास्ट में लेंगे फाइव कार्ड्स कलेक्टिव लेवल पे एनर्जी चेक करने के लिए। सबसे पहले हम टैरो से लेंगे कुछ कार्ड्स और चेक करेंगे एनर्जीज़। और यहाँ पर मैंने एंजल्स की तरफ से कुछ मैसेजेस निकाल कर रखे हैं और कुछ ड्रीम्स, ये मैं आपको बताऊंगी। साथ ही साथ मेरी जो ड्रीम चैनलिंग है वो भी मैं आपको बताऊंगी at the end of the reading. तो शुरू करते हैं, देखते हैं ऐसा क्या हो सकता है अनएक्सपेक्टेड जो आपने सोचा भी ना हो आने वाले हफ्ते में। प्लीज़ गाइड करें एंजल्स। मेरे व्यूवर्स की लाइफ में ऐसा क्या हो सकता है जो बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड हो आने वाले हफ्ते में। प्लीज़ गाइड करें। Unexpected news. Bottom of the deck we have justice. So cards सब रख लेते हैं और वन बाय वन मैं आपको बताऊंगी। फर्स्ट जो मैसेज निकल कर आया है वो है व्हील ऑफ फॉर्चून। कई लोगों के लाइफ में sudden shift, sudden change, 360 degree change. ये चेंज बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हो सकता है, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव। सडनली आपकी नौकरी लग जाए, सडनली आपके फाइनेंशियल प्रॉब्लम ख़त्म हो जाए, सडनली आपके लाइफ में सब कुछ स्मूथ हो जाए। और या तो बहुत ज़्यादा 360 डिग्री नेगेटिव चेंज हो सकता है, डिपेंड कर्मा पर, because we have karmic energy, karmic debts, past life से रिलेटेड कर्मास। सडनली आपको किसी ट्रिगर से गुजरना पड़ सकता है। हो सकता है आपका कोई बहुत पुराना दुश्मन दोस्त में बदल जाए, सब कुछ सॉर्ट आउट हो जाए। या ये भी हो सकता है कि सडनली आपका कोई बहुत अच्छा दोस्त दुश्मन में बदल जाए। मतलब कोई बहुत ज़्यादा जो होते हैं ना बिग मैसिव चेंज, वो यहाँ पर नज़र आ रहा है। Next we have tower. So suddenly कोई ऐसी न्यूज़ आ सकती है जो कि कुछ चेंज हो सकता है। जैसे कि मैंने कहा ना, कुछ ख़त्म होने से रिलेटेड न्यूज़, किसी तरह का sudden breakthrough. Let's clarify this. Tower क्यों आया है?
कुछ लोगों की जॉब से कुछ शिफ्ट हो सकता है, कुछ लोगों की जो एनर्जी है वो ऐसा हो सकता है कि आप अभी प्रिपेयर्ड नहीं थे कि आपको घर चेंज करना है, बट सडनली आपको घर चेंज करना पड़ गया, या किसी तरह की बैड न्यूज़ आपको मिल जाए आपके वर्क प्लेस पर, या आपकी फैमिली में कोई ऐसा आपको ट्रिगर दिया जाए जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा पावरफुल ट्रिगर हो। इन द सेंस जैसे आप किसी और से प्यार करते हैं और आपकी फैमिली आपको पकड़ ले कि नहीं भैया तेरे को तो इससे शादी करनी है, और किसी और से आपकी शादी की बात फिक्स करने लगें, किसी और से मिलवाने लगें कि नहीं आपको इनसे मिलने जाना ही पड़ेगा, तो ये भी एक ब्रेक थ्रू है। ज़रूरी नहीं है कि कोई बैड न्यूज़ ही आए, बट ये भी एक बैड न्यूज़ ही है, सडनली आपको कोई बड़ा चेंज फेस करना पड़े। सो यहाँ पर मैनिपुलेशन है, यहाँ पर आपको किसी तरह का ट्रिगर किसी अपने से ज़्यादातर मिल सकता है। क्यों आए हैं हाई प्रीस्टेस? आप में से कई लोगों के लाइफ में सडन चेंज होगा, किसी सिचुएशन से कहीं चले जाना, सडन ट्रैवलिंग, सडन आपके पर्सन से भी आपको ट्रिगर मिलने के चांसेस हैं। अगर आप मैरिड हैं या सिंगल हैं, आप कमिटमेंट का वेट कर रहे हैं, या अगर आप ऑलरेडी मैरिड हैं तो आपकी मैरिड लाइफ में सडनली किसी तरह का ट्रिगर मोमेंट किसी थर्ड पर्सन की वजह से, मतलब आपके और आपके हस्बैंड के बीच में सब कुछ सही है, बट आपकी मदर इन लॉ ने आपको कुछ बोल दिया या आपकी सिस्टर इन लॉ ने आपके साथ कुछ ऐसा कर दिया जिससे कि घर का माहौल ख़राब हो गया, कुछ इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं। या आपकी लाइफ में किसी थर्ड पर्सन की वजह से घर में बहस हो गई, ट्रस्ट इश्यूज क्रिएट हो गए, ये भी एक ब्रेक थ्रू है। तो इस तरह की कुछ चीज़ें कुछ लोगों के साथ हो सकती हैं। ये एनर्जी सबके साथ रेजोनेट नहीं करेगी, बट हाँ यहाँ पर आई है तो जिसके लिए आई है उसे फील हो जाएगी आने वाले हफ्ते में। यहाँ पर कुछ लोगों का सडन जॉब चेंज हो सकता है, सडनली दूसरी जगह जाना पड़ सकता है, मूवमेंट नज़र आ रही है, ऐसा लग रहा है कि एक जॉब से छोड़कर आप किसी दूसरे लोकेशन पे जा रहे हैं, जगह चेंज हो रही है, इस तरह की एनर्जी है। नेक्स्ट we have justice. कुछ लोगों को न्याय मिलेगा किसी सिचुएशन में, स्पेशली अगर आप किसी कोर्ट कचहरी के मसले में हैं तो आपके साथ जस्टिस होगा, आपको कोई गुड न्यूज़ मिलेगी, कोई पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिलेगा। साथ ही साथ जिनके लाइफ में कोई कोर्ट कचहरी का मसला नहीं है, हो सकता है कि आपको आ, कुछ ऐसी प्रॉब्लम फेस करनी पड़े, जैसे आपको पुलिस ने पकड़ लिया, ट्रैफिक के लिए पकड़ लिया, ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है आप पकड़ा गए, मतलब कुछ इस तरह की मैटर हो सकते हैं, तो आपको थोड़ा सा अवेयर रहने की ज़रूरत है, ठीक है।
Then we have ten of pentacles. Sudden family के कुछ मेंबर्स आपसे मिलने आ सकते हैं। हो सकता है वो आपको बता कर आएँ, हो सकता है बिना बताएं। ज़्यादातर चांसेस हैं कि बिना बताए आएंगे, because this is unexpected. अगर बता कर आएंगे that is expected ना। तो यहाँ पर अनएक्सपेक्टेड या तो आप कहीं जाने का सडनली प्लान कर सकते हैं किसी अपने मित्र के यहाँ, अपनी रिलेटिव के यहाँ, या कोई आपके यहाँ आ सकता है, ठीक है। यहाँ पर यह भी पॉसिबिलिटी नज़र आ रही है कि कुछ लोगों का घर का पोजीशन उनको मिल सकता है अनएक्सपेक्टेडली आने वाले हफ्ते में। हो सकता है आपके बिल्डर ने बोला हो कि अभी तो तीन महीने और लगेंगे, लेकिन उन्होंने सडनली आपसे बोला कि नहीं अब हो जाएगा, चीज़ें सब सेटल हो गई हैं, आप चाहें तो शिफ्ट हो सकते हैं। तो कुछ इस तरह की भी एनर्जी है, जैसे कि रिनोवेशन या अपने न्यू घर में जाना, घर से रिलेटेड कोई गुड न्यूज़ यहाँ पर नज़र आ रही है। Then we have the fool. कुछ लोग केयरफ्री होकर कहीं ट्रैवल करेंगे, घूमना फिरना, एंजॉय करना, मज़े करना, अनएक्सपेक्टेड ट्रैवल होगा ये। ऐसा नहीं कि आपने पहले से बुकिंग करा रखी है और आप कहीं जा रहे हैं, नहीं, this is totally unexpected. अचानक से होगा सब कुछ, जैसे दो दिन के अंदर सब कुछ सेटल हो गया कि हाँ भाई मैं टैक्सी बुक कर दे रहा हूँ या मैंने कर दी है और आपको ये करना है, आपको पैकिंग करनी है बस। तो कुछ इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं काफ़ी लोगों की लाइफ में। कुछ लोग किसी नए कार्य की शुरुआत भी करेंगे। यहाँ पर किसी नए कार्य की शुरुआत हो सकती है, चाहे नया ऑफिस, चाहे नई जॉब, बट यहाँ something new, fresh. Then we have page of wands. किसी चीज़ का बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे, हो सकता है सालों से कर रहे थे, महीनों से कर रहे थे। स्पेशली, स्पेशली ये इंतज़ार किसी अपने का है। ऐसा लग रहा है कोई एक्स या आपका प्रेजेंट, आप किसी के लौट आने का इंतज़ार कर रहे थे, वेटिंग पर थे और वो लौट कर आ जाएगी या आ जाएगा। तो यहाँ पे कलेक्टिव यूनियन नज़र आ रहा है। हो सकता है आपने होप भी खो दी हो, लेकिन आप का जो पार्टनर है वो डेफिनेटली आपके लाइफ में रिटर्न आता हुआ नज़र आ रहा है या आ रही है। यस, सिक्स ऑफ कप्स, कोई ओल्ड फ्रेंड से मुलाकात हो सकती है, कोई फ्रेंड आपको गिफ्ट दे सकता है या दे सकती है, अनएक्सपेक्टेड गिफ्ट भी रिसीव हो सकते हैं। कुछ पुरानी मेमोरीज, जैसे कि होता है ना कि, अ, स्कूल के फ्रेंड्स एक साथ मिल गए, पार्टी शार्टी कर लिया, या फिर, अ, बहुत सारे, अ, जो कॉलेज फ्रेंड्स थे वो फ़ोन करे कि नहीं नहीं यहाँ मिलते हैं, मैं यहाँ आया हूँ या आई हूँ और मिल लिया। मतलब किसी फ्रेंड से आपकी अच्छी, जि-, जिसके साथ आपकी स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग थी। प्लस यहाँ पर न्यू फ्रेंड्स बनने की भी एनर्जी, आपके लाइफ में कोई नया पर्सन एंट्री ले सकता है या ले सकती है। कोई न्यू फ्रेंडशिप की भी एनर्जी है जो कि आगे चल के बहुत स्ट्रॉन्ग फ्रेंडशिप होगी।
Then we have Knight of Cups. यहाँ पर लव लाइफ में बड़ा परफेक्ट एनर्जी है। लव लाइफ बहुत अच्छी रहेगी। ज़्यादातर लोगों के लाइफ में लव लाइफ की एनर्जी बहुत पॉजिटिव है। आपके लाइफ में अगर आप सिंगल हैं तो न्यू लोगों की एंट्री नज़र आ रही है, जैसे कोई न्यू रिश्ता आ रहा है या न्यू फ्रेंड्स आ रहे हैं आपके लाइफ में, मतलब बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी रोमांटिक लाइफ को लेकर यहाँ पर नज़र आ रही है। देखते हैं मेजर अरकाना से क्या चीज़ें निकल कर आती हैं। मेजर अरकाना हमें क्या बताते हैं, आने वाले हफ्ते में ऐसा क्या हो सकता है जो बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड हो। प्लीज़ गाइड करें एंजल्स, अनएक्सपेक्टेड न्यूज़। आने वाले हफ्ते में ऐसा क्या हो सकता है जो बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड हो। मेरे व्यूवर्स के लाइफ में ऐसा क्या हो सकता है जो बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड हो। कुछ लोगों ने मुझे मैसेजेस किए थे कि मैम आपने कहा था कि समुद्र से रिलेटेड कोई ख़बर आ सकती है, पानी से रिलेटेड कोई ख़बर आ सकती है, आग से रिलेटेड कोई ख़बर आ सकती है, और जब से आपने बोला है आग ही आग है, कहीं कहाँ कहाँ आग लग रही है। तो मैं यही, और कहीं पे कुछ साइक्लोन भी आया है शायद, तो मुझे एक्चुअली पता नहीं है कि क्या तीव्रता है उस साइक्लोन की, क्या कुछ इफ़ेक्ट भी हुआ है। बट एक्चुअली में क्या होता है कि जब हम रीडिंग करते हैं तो स्पेशली जो एनर्जी होती है, मुझे तो वो एनर्जी मतलब ऐसा लगता है जैसे वो खुद ही बताना चाह रही है। अब फुल मून पे ही क्यों आया साइक्लोन, क्योंकि अभी अभी जस्ट फुल मून बीता है और I think जो साइक्लोन आया है वो फुल मून के बाद आया है। तो फुल मून क्या है लोगों को पता भी नहीं होता है टैरो रीडिंग्स या ये सब देखने के पहले कि चंद्रमा का कोई असर भी पड़ता है हमारी लाइफ पर। बट एक्चुअली में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होता है सूर्य का, चंद्रमा का, सभी नाइन प्लैनेट्स का, नोड्स का, राहु केतु जो नोड्स हैं उनका बहुत बड़ा इफ़ेक्ट होता है, बहुत बड़ा इफ़ेक्ट। एक तरह से कहा जाए तो वो सबसे इम्पोर्टेंट प्लैनेट है हमारे लाइफ में, क्योंकि केतु हमारे पास्ट लाइफ को डिनोट करता है, पास्ट लाइफ पुण्यस को डिनोट करता है, और जो भी हमने पास्ट लाइफ में अचीव किया है, और राहु हमारा इस लाइफ का पर्पज़ है। तो लोगों को ये चीज़ें इतनी ज़्यादा सीरियस नज़र नहीं आती हैं, ठीक है। लेकिन जब हम कार्ड्स निकालते हैं तो अब जैसे मून का कार्ड आया तो वो खुद ही चीख चीख कर बताते हैं कि भैया मेरी एनर्जी हैवी है और मेरे से रिलेटेड कोई ख़बर आएगी, तो ये चीज़ें हो जाती हैं रेजोनेट। बट मैं यही कहूँगी कि महादेव सबकी रक्षा करें, और अगर किसी का कुछ नुकसान हुआ हो तो उनको हिम्मत दें उस नुकसान की भरपाई करने के लिए। शुरू करते हैं, देखते हैं। अरे एम्प्रेस को बड़ी जल्दी बाहर आने की। प्लीज़ गाइड करें एंजल्स, अनएक्सपेक्टेड न्यूज़। आने वाले हफ्ते में ऐसा क्या हो सकता है जो बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड हो। Five cards, wheel of fortune, The lovers. आज गजब की एनर्जी है ना, आज मॉर्निंग में भी राधे कृष्ण ने दर्शन दिया हमें मॉर्निंग रीडिंग में, और अभी देखिए अनएक्सपेक्टेड में भी हमें राधे कृष्ण के दर्शन हुए। Radhe Krishna, Radhe Krishna. Three more cards, angels, the star. ऐसे ही पॉजिटिव कार्ड्स आते रहें। लो कर लो बात। <clears throat> Death आ गया हमारे पास। One more card. हर हर महादेव। क्या गजब की केमिस्ट्री है इन दोनों लोगों की। और इसका देखो ये भी आ गया। आज मॉर्निंग की रीडिंग किस किस ने देखी है ज़रूर से बताना कमेंट सेक्शन में। अगर आपने आज मॉर्निंग की करंट फीलिंग्स देखी है तो यहाँ पर देखिए आज ये महानुभाव भी आए थे और मैंने लकीली मेरे मुंह से निकला कि अगर ये आए हैं तो महादेव ज़रूर हमें दर्शन दें या राधे कृष्ण दर्शन दें। और उसके बाद क्या हुआ कि मैंने ये भी बोला कि दोनों ही दे दें तो बेहतर है, और दोनों ही दर्शन दे दिए। और आज नाइट की रीडिंग में अनएक्सपेक्टेड में भी तीनों साथ में आए हैं। तो यहाँ पर इससे रहा नहीं जाता है। अब ये दोनों लोग बाहर आ गए तो ये बॉटम में आ गया, इससे रहा नहीं जाता है ये बदमाश से कि अंदर रह ले ये शांति से, थोड़ा तो पॉजिटिविटी रहने दे लाइफ में, ये कूद के बाहर आ जाता है। लेकिन यहाँ पांच कार्ड ऑलरेडी हो चुके हैं तो हम इसे लेंगे नहीं। सो यहाँ पर देखिए <clears throat> unexpected news में सबसे पहला कार्ड है व्हील ऑफ फॉर्चून। आज आप नोटिस किया आपने टैरो से भी सबसे पहला कार्ड शायद व्हील ऑफ फॉर्चून ही था। हम्म, व्हील ऑफ फॉर्चून सबसे पहला कार्ड था आज टैरो में, राइट। तो यहाँ से ये एनर्जी आ गई। Then यहाँ पर जो एनर्जी थी वो थी टावर की, और टावर की जगह यहाँ डेथ ने ले ली है। तो यहाँ पे काफ़ी चीज़ें सिमिलर हैं। मैंने आपसे ये भी कहा था बहुत सारे लोगों का रीयूनियन होने वाला है, बहुत सारे लोग एक होने वाले हैं। यहाँ पर the lovers भी आ गया एंड टावर पे तो भगवान महादेव का अधिकार है, तो यहाँ पर डिस्ट्रक्शन की एनर्जी भी है, ठीक है। तो ओवर एंड ऑल डेथ के साथ टेम्परेंस आ गया है, मतलब कि कुछ लोगों के लाइफ में भाग्य साथ देगा, सडन चेंज आएगा, सडन शिफ्ट एनर्जी में। बहुत सारे रीयूनियंस होने वाले हैं लव लाइफ में, मैरिड लाइफ में, सेपरेशन एंड होने वाली है। The star की एनर्जी है, होपफुल रहिए, पॉजिटिव सोचेंगे पॉजिटिव ही होगा। होपफुल रहिए, अच्छा सोचिए, पॉजिटिव सोचिए। यहाँ पर बहुत सारे लोगों की मैनिफेस्टेशन पूरी होने वाली है, विशेस पूरी होने वाली है। We have death, यमा की एनर्जी, तो यहाँ पर कोई ऐसी न्यूज़ आ सकती है जो कि डेथ से रिलेटेड हो। और यहाँ शिव शक्ति की भी एनर्जी है, तो कोई हेल्थ इशू भी आ सकता है, हेल्थ से रिलेटेड इश्यूज़ या सडन कोई ऐसा लॉस जो कि, आ, डिस्ट्रक्शन है, मतलब किसी तरीके का डिस्ट्रक्शन आने वाले हफ्ते में। लेट्स क्लैरिफाई दिस, प्लीज़ बताएं एंजल्स, क्यों आया है डेथ? मेजर अरकाना में कौन कौन आना चाहता है? ये भी आना चाहता है। Obstacles, Ace of Wands, again we have fight. कुछ लोगों की सडन जॉब चेंज हो सकती है या मतलब छूट सकती है, नोटिस मिल सकती है। ऐसा हो गया आपको नहीं छोड़ना, बट कोई कंपनी में कॉन्फ्लिक्ट हो गया, मजबूरन आपको छोड़ना पड़ा, कुछ इस तरह की सीन हो सकते हैं कुछ लोगों के लाइफ में। कुछ लोगों के लाइफ में किसी से झगड़ा हो सकता है और हेल्थ ख़राब हो सकती है। झगड़ा ना करें, बचा के रहें भाई, क्यों झगड़ा करके अपनी तबीयत ख़राब करनी। कुछ लोगों के लाइफ में कुछ ख़त्म होगी एक नई शुरुआत के लिए। Something is going to end for a new beginning, एक फ्रेश स्टार्ट किसी भी एरिया ऑफ फील्ड में। कुछ लोगों की करियर से रिलेटेड यहाँ पर कोई अपॉर्चुनिटी चेंज होगी, मतलब आपने कोई होप छोड़ दी थी और आपको उस चीज़ में ही बहुत अच्छा स्कोप मिल गया। मतलब लोगों ने होप छोड़ दी थी आपसे कि यार ये बंदा या ये बंदी तो कुछ नहीं कर सकता, ये खाली पैसे बर्बाद कर रहा अपने माँ बाप के, बट एक्चुअली में आपने कर दिखाया कुछ। कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी आपके हाथ लग गई जिससे आप अबंडेंट हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा पैसा, धन का आगमन, माता लक्ष्मी की कृपा, तो ये चीज़ें हैं। Death is not a negative card, but हाँ इसके मीनिंग काफ़ी सारे होते हैं। सो यहाँ पर कुछ लोगों के लिए बहुत अच्छा है, ऐसा नहीं है कि सबके लिए ख़राब है, बट हाँ यहाँ पर सडन कुछ ऐसी न्यूज़ आ सकती है। टेम्परेंस क्यों आया है? यहाँ पर शिव शक्ति की कृपा से काफ़ी लोगों की मैरिज फिक्स हो जाएगी। शादी से रिलेटेड कुछ चीज़ें होंगी, कमिटमेंट से रिलेटेड कुछ चीज़ें होंगी। जैसे आप किसी से प्यार करते हैं बट आपको कमिटमेंट नहीं मिल रही थी, यहाँ पर काफ़ी लोगों को कमिटमेंट से रिलेटेड चीज़ें, अ, उनके फेवर में आएंगी। साथ ही साथ लोग नहीं मान रहे थे, पेरेंट्स नहीं मान रहे थे, तो उसमें भी काफ़ी पॉजिटिविटी आएगी। थर्ड जो चीज़ें हैं, कुछ लोगों की सडन हेल्थ इश्यूज़ हो सकती हैं, स्पेशली आपके घर में किसी एल्डर पर्सन की हेल्थ इश्यूज़ हो सकती हैं, लेकिन वो थोड़े टाइम के लिए होंगी, टेम्प्रोरी, और फिर रिकवर हो जाएंगी। हेल्थ इश्यूज़ के चलते कोशिश ये किया कीजिए कि घर में आप उनका बाकायदे प्रॉपर वे में इलाज करें, ठीक है, और उनको अच्छे से अच्छा केयर करें, ठीक है। तो उनके ऊपर ज़्यादा टाइम दें, ज़्यादा समय दें उनके साथ, ऐसा ज़रूर करिएगा। अगर, अगर बाई चांस किसी की हेल्थ इश्यूज़ होती है आपके फैमिली मेम्बर में, तो उनके साथ टाइम दीजिएगा, उनको अकेला मत छोड़ दीजिएगा सिर्फ डॉक्टर के और, अ, ऐसे करके, मतलब भाई हमारे पास तो समय नहीं है, इनको दवा लिख के दे दी और अपने चले गए ऑफिस। थोड़ा केयर कीजिएगा, because यहाँ पर जो एनर्जी है वो रिकवरी तभी होगी जब आप उन्हें टाइम देंगे।
तो ये चीज़ें हैं। We have devil. आप में से कुछ लोगों का सडन झगड़ा हो सकता है ट्रस्ट इश्यूज़ की वजह से, गुस्सा आ सकता है, अग्रेसिव बिहेवियर हो सकता है, कोई आपकी तरफ या आप किसी की तरफ अग्रेसिव बिहेवियर कर सकते हैं। आपको छोटी-छोटी बातों पे बहुत भयंकर टाइप का गुस्सा आएगा, जैसे आप खा जाएंगे किसी को, वो भी कच्चा। तो इस तरह की जो अचानक से नहीं अग्रेशन होता है, साथ ही साथ आपको नज़र लग सकती है। आपको ऐसा फील हो सकता है कि आप कोई भूत वूत पकड़ लिया क्या, मतलब अचानक से मैं अपने बिहेवियर के अपोजिट क्यों रिएक्ट कर रहा हूँ या कर रही हूँ। तो ये भी हो सकता है। हो सकता है आपके घर का कोई बोल भी दे कि क्या हो गया, अचानक भूत चढ़ गया क्या, क्यों ऐसे बिहेव कर रहे हैं। तो ये भी चीज़ें हो सकती हैं। तो नेगेटिविटी का अटैक हो सकता है, आपको नेगेटिव ड्रीम्स आ सकते हैं, हॉरर ड्रीम्स आ सकते हैं। खैर वो अभी मैं चैनलिंग में बताऊंगी, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको नज़र आ सकती हैं। तो यहाँ पर बहुत ही पॉजिटिव वाइब्रेशन है क्योंकि भगवान स्वयं यहाँ पर हैं, तो आपके लाइफ में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और अगर आएगी तो सॉर्ट आउट हो जाएगी। हर हर महादेव, राधे कृष्ण। देखते हैं एंजल्स आपको क्या गाइडेंस देना चाहते हैं। फर्स्ट मैसेज है seer, number 27। Second message we have number 23, river woman. Third we have darkness. Fourth spiritual journey. Fifth we have abundance. Then we have the mountains, okay. Then we have Evi. We have, okay, we have some dreams. ठीक है, तो सबसे पहला जो we have seer, यहाँ पर मोस्ट प्रोबेबली काफ़ी लोग ऐसे होंगे जिनका थर्ड आई चक्रा एक्टिवेट होगा, जिनको विजन्स आने लगेंगे, क्या हो रहा है, क्या होगा आने वाले समय में, क्या होने वाला है, प्रेडिक्ट कर सकते हैं और वो चीज़ें घटित होने लगेंगी। तो आपको ऐसा लगेगा कि अरे ये कैसे हो गया, मैंने जो बोला वो कैसे हो गया। तो यहाँ पर कई लोगों का विजन क्लियर होगा, थर्ड आई चक्रा एक्टिवेट होगा, ठीक है। साथ ही साथ we have river woman. River woman की एनर्जी है यहाँ पर, पानी से रिलेटेड, रिवर से रिलेटेड, या जैसे हमारे यहाँ रिवर को नाम दिया गया है, जैसे माता गंगा, माँ यमुना, ठीक है, तो वैसे ही उस तरह की, की कोई न्यूज़ आ सकती है, ठीक है। या आप में से कई लोग अनएक्सपेक्टेडली किसी रिवर के पास जा सकते हैं। We have darkness, कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको बहुत हॉरर टाइप के ड्रीम्स आ सकते हैं, डार्क अंधेरा नज़र आ सकता है, बहुत ज़्यादा वियर्ड ड्रीम आ सकते हैं। आप मतलब उठ के रात को डर जाएं, कांप जाएं, दूसरे कमरे में भागें, अपने मम्मी के पास, पापा के पास या अपने हस्बैंड के पास, वाइफ के पास। तो मतलब इस तरह के ड्रीम्स आ जाना, घबरा जाना। या फिर आप में से कुछ लोगों को ऐसा भी हो सकता है अनएक्सपेक्टेडली कि आप बहुत उजाले में रहते हैं बट सडनली आप बहुत अंधेरा पसंद करेंगे। आपको ऐसा लगेगा नहीं मुझे तो अंधेरे में रहना है, मुझे तो लाइट नहीं जलानी, मुझे तो लाइट बंद करना है, बिल्कुल भी लाइट पसंद नहीं है, लाइट बर्दाश्त ही नहीं हो रही है। तो ये भी चीज़ें होती हैं। अगर ऐसी चीज़ें हो रही हैं, आप बहुत ज़्यादा डार्कनेस में रह रहे हैं, आपको मेडिटेशन करने का मन कर रहा है, शांत रहने का मन कर रहा है, भीड़ से प्रॉब्लम हो रही है, लाउड म्यूज़िक से प्रॉब्लम हो रही है, तो आप में से कई लोग स्पिरिचुअल जर्नी में आ चुके हैं। Welcome है आप सभी का। और स्पिरिचुअल जर्नी में आप असेंशन प्रोसेस का पार्ट हैं, जिसमें आपको धीरे-धीरे करके लोगों से कट ऑफ किया जाएगा, अकेला किया जाएगा और डिवाइन के साथ जोड़ा जाएगा। साथ ही we have the mountain, mountain से रिलेटेड भी कोई ख़बर या माउंटेन से रिलेटेड जो प्लेसेस हैं उनसे रिलेटेड भी कोई ख़बर यहाँ पर आ सकती है। We have एवी, यहाँ पर बहुत सारे लोग कोई ये गाइडेंस दी जा रही है एंजल्स के द्वारा, नेचुरल प्रोडक्ट्स के पेड़ लगाएं, जो नेचुरल हर्ब्स हैं, जैसे बेल हो गया, अ, हम बेल खा सकते हैं, या हम, अ, जो पपीते की पत्ती है उसको हम अपने घर में लगा सकते हैं। अब आप देख रहे होंगे काफ़ी लोग हैं जो डेंगू की वजह से परेशान हैं, डेंगू हो गया, प्लेटलेट्स गिर रहे हैं, अ, बीस हज़ार प्लेटलेट्स हो गए, कई लोगों की डेथ हो जा रही है खाली इसलिए कि प्लेटलेट्स गिर रहे हैं। महंगा महंगा लोग कीवी खा रहे हैं, खाने भी चाहिए, बट अगर किसी के पास कीवी नहीं है, कोई अफोर्ड नहीं कर सकता साठ रुपए का कीवी एक पीस, तो उन लोगों के लिए देखिए यहाँ पर हर्ब्स, हमारे जो भगवान धन्वंतरी हैं उन्होंने सभी हर्ब्स दिए हुए हैं। पपीते की पत्ती को आप पीस लें, उसका दो चम्मच रस आप पी लें रेगुलर, आपका प्लेटलेट्स कभी नहीं घट सकता। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि नेचुरली भगवान ने दी हुई हैं, लेकिन लोग ज़्यादातर प्रेफर करते हैं अ, जो दवाइयाँ हैं और जो इस तरह की चीज़ें। अब, अब जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल मैं अपनी बात करूँ तो मैं अक्सर ही कभी-कभार जैसे नीम हो गया, नीम का मैं, अ, पत्ती खा लेती हूँ, या फिर मैं, अ, तुलसी रेगुलर मेरे चाय में पड़ती है। इसके अलावा अगर मैं ग्रीन टी भी पीऊँ, वैसे तो मुझे ग्रीन टी बिल्कुल पसंद नहीं है, बट अगर मैं ग्रीन टी भी पीऊँ तो उसमें भी मैं तुलसी, नींबू, लौंग सब डाल देती हूँ। वो मतलब वो मसाला चाय ही बन जाती है वो पूरी, ठीक है। या फिर गिलोय है, गिलोय के पेड़ लगा लें, गिलोय की डाल को आप पानी में खौला दें, बच्चों को पिला दें। आजकल बच्चों को बहुत जल्दी जल्दी फीवर हो रहे हैं, तो फीवर नहीं होंगे। तो ये सब नेचुरल हर्ब्स हैं। तो यहाँ पर आपको यही बता रहे हैं एंजल्स कि नेचुरल जड़ी बूटी, नेचुरल हर्ब्स पे डिपेंडेंट हों, ये आपके लिए मैसेज है। काफ़ी लोगों को फाइनेंशियल अबंडेंस मिलने वाली है। Good news related with money, related with job, related with finance. Dreams की बात करें तो यहाँ पर we have rainbow.
अगर आपको रेनबो दिखता है ड्रीम में तो आप समझ लें आपको किसी तरह की गुड न्यूज़ मिलने वाली है। इंट्यूशन आपका पावरफुल हो रहा है, आपके लाइफ में कुछ फेवरेबल चेंजेस आने वाले हैं, या आप किसी एडवेंचर राइड पर जाने वाले हैं, घूमने फिरने, एंजॉय करने, मज़े करने। प्लस रेनबो क्या है? रेनबो कलर्स हैं। कलर्स क्या है? चक्रा। आपके चक्रा बैलेंस करने की ज़रूरत है। अगर आप बैलेंस्ड हैं तो आपके चक्रा बैलेंस हो गए, ये मैसेज है आपके लिए रेनबो के ड्रीम्स के थ्रू। और अगर आपके चक्रा इम्बैलेंस है तो आपके लिए मैसेज है कि अपने चक्रा को बैलेंस कीजिए। सेवन चक्रास को, सेवन चक्रा की सीरीज़ मैंने अपने दूसरे चैनल पर डाल दी है। मैंने सिक्स चक्रा, अ, नहीं, फिफ्थ चक्रा तक डाल दिया है। सिक्स चक्रा का भी थोड़ी देर में या फिर कल सुबह पड़ जाएगा वीडियो, बन चुकी है वीडियो, सिर्फ अपलोड करनी है तो वो भी अपलोड हो जाएगी। और फिर बचा क्राउन चक्रा, तो वो भी मैं डाल दूँगी। तो आप ज़रूर से उस वीडियो को फॉलो करें आ, एस्ट्रो विद एम सिंह पे। यहाँ पर we have dry leaf falling. अगर आपको बहुत ज़्यादा ड्राई लीव्स दिख रही हैं तो आप समझ लें कि आपके कोई पास्ट लाइफ के बैगेजेस हल्के हो रहे हैं, क्लियर हो रहे हैं, कार्मिक साइकिल्स क्लियर हो रहे हैं, ब्लॉकेजेस रिमूव हो रहे हैं। और जो अनफ्रूटफुल सिचुएशन है, जो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है, वो ख़त्म हो रही है। अगर आपको कोकोनट से रिलेटेड ड्रीम आता है, आप नारियल खा रहे हैं, नारियल का पानी पी रहे हैं, या आप नारियल का पेड़ देख रहे हैं, तो आप समझ लें कि आपको किसी तरह की गुड न्यूज़ मिलने वाली है, किसी तरह का, अ, न्यू बिगनिंग होने वाला आपके लाइफ में। किसी परीक्षा को दिया है, किसी इंटरव्यू को दिया है तो फ्रूटफुल रिजल्ट मिलने वाला है और आप राइट डायरेक्शन में हैं। अगर आपको बच्चे से रिलेटेड ड्रीम आते हैं तो आप समझ लें कि आपको, अगर आपको बेबी नहीं है तो बहुत जल्द आपको गुड न्यूज़ मिल सकती है, या फिर आप कुछ नया शुरू कर सकते हैं, कुछ एक्साइटमेंट आएगी आपके लाइफ में। प्लस लव लाइफ में कोई बहुत बड़ा चेंज आएगा, बहुत पॉजिटिव चेंज आएगा। अगर आपको ओम सिंबल दिखता है तो आप समझ लें कि भगवान स्वयं आपको गाइड कर रहे हैं, ईश्वर स्वयं आपको गाइड कर रहे हैं, महादेव की ब्लेसिंग है आपके साथ। साथ ही साथ आपके लिए ये भी मैसेज है कि पॉजिटिव अफर्मेशन यूज़ कीजिए, आपको गुड लक आपका साथ देगा। अगर आपको हार्ट शेप या लव लाइफ, लव जो हार्ट होता है ना, उससे रिलेटेड अगर आपको कुछ भी दिखता है, आपको पत्ती दिखती है, फ्लावर दिखता है या आपको ड्रीम दिखता है, तो आप समझ लें कि आप जो भी मैनिफेस्ट कर रहे थे वो पूरा हो गया, आपको तथास्तु मिल गया। प्लस अगर आपको लाल कलर का सूर्य दिखता है, रेड कलर का सन ड्रीम में, तो आप समझ लें कि आपके लाइफ में किसी तरह की नेगेटिविटी थी जो कि अब रिलीज़ हो रही है। अगर किसी ने कोई भी नेगेटिविटी आपके लाइफ में डाली हो, अफर्म किया हो, स्पेल रहा हो, वो ख़त्म हो रहा है। पेशेंस रखिए, भगवान की ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं।
मेरी ड्रीम चैनलिंग की बात करें तो मेरी ड्रीम चैनलिंग में आप में से कई सारे लोगों को बहुत ज़्यादा वियर्ड ड्रीम आ सकते हैं। जैसे आपने ड्रीम में किसी की डेथ देख ली, किसी का आ, आपने न्यूज़ सुन ली कि अरे उनका तो देहांत हो गया, इस तरह की न्यूज़ सुन ली, तो आप डरिएगा मत क्योंकि इससे उम्र बढ़ती है। और आपको अगर कभी भी कोई नेगेटिव ड्रीम्स आते हैं तो आप सीधा जाएं अपने ईष्ट, मेरे ईष्ट महादेव हैं तो मैं महादेव से बोल दूंगी जो भी ड्रीम्स होंगे मेरे, उसके बाद वो जाने और मैं फ्री हो जाती हूँ, ठीक है, बाकी काम उनका है। तो वैसे ही जब आप कोई भी नेगेटिव ड्रीम देख लें तो या तो आप अपने ईष्ट को बोल दें कि भगवान रक्षा करें, ऐसा कुछ नहीं होगा, लेकिन मैंने आपको बोल दिया, अब मैं आपके सामने सरेंडर हूँ। या तो फिर आप बोलने के अलावा आप लिख भी सकते हैं, उस ड्रीम को आप बाकायदे लिख लें और उसको जला दें और ये बोल दें कि ये स्वाहा हो गया, इस ड्रीम का मुझे ना अच्छा फल चाहिए ना बुरा फल चाहिए, गया तेल लेने, ठीक। तो ये भी आप कर सकते हैं because ज़्यादातर जो नेगेटिव ड्रीम है वो बोल के हटा देना चाहिए, क्योंकि एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी चाहिए कि अरे मुझे इसका कुछ अच्छा फल मिल सकता है। No, just release, cut off, ठीक है। अगर आपको पॉजिटिव वाइब्स आ रही हैं ड्रीम से तो ही वो ड्रीम आप अपने तक रखें और अपनी वाइब्रेशन को रेज़ करें, ठीक है। इसके अलावा आप में से कई लोगों को ऐसे ड्रीम आ सकते हैं जैसे वो किसी तरह का एग्ज़ाम दे रहे हैं या किसी स्कूल में हैं या कोई बस पकड़ रहे हैं, या आप देख सकते हैं कि आप ट्रैवल कर रहे हैं, जर्नी में हैं, ट्रेन में चढ़ गए या ट्रेन छूट गई, कुछ इस तरह की भी ड्रीम्स आ सकते हैं। कुछ लोगों को ड्रीम्स में बादाम दिख सकता है, बादाम, ड्राई फ्रूट, जो बादाम होता है वो, या उसका पेड़, या बादाम तोड़ रहे हैं, इस तरह के ड्रीम्स आपको आ सकते हैं। कुछ लोगों को ड्रीम्स में कोई स्पिरिट एनिमल दिख सकता है, कोई भी स्पिरिट एनिमल हो सकता है, क्योंकि सबके स्पिरिट एनिमल सेम नहीं होते। कभी आपको आउल दिख सकता है, कभी स्नेक दिख सकता है, कभी आपको टाइगर दिख सकता है, लॉयन दिख सकता है, चमेलियन दिख सकता है, मंगूस दिख सकते हैं, फ्रॉग दिख सकता है, कुछ भी दिख सकता है, दैट्स डिफरेंट. सबके स्पिरिट एनिमल अलग होते हैं। कुछ लोगों को ड्रीम में फ्रूट्स नज़र आ सकते हैं और कुछ लोगों को भगवान के दर्शन हो सकते हैं। भगवान या भगवान से रिलेटेड किसी वस्तु के, जैसे त्रिशूल हो गया, शिवलिंग हो गया, आ, या डमरू हो गया, या जैसे गणेश भगवान के दर्शन हो गए, या मूषक के दर्शन हो गए, या मूर्ति के दर्शन हो गए, या आप पूजा कर रहे हैं, आप मंदिर में हैं। काफ़ी लोगों को उनके पार्टनर के दर्शन होंगे। पार्टनर के दर्शन इन द सेंस कि आपको ऐसा फील होगा कि आप अपने पर्सन के साथ हैं, जिसको सोचकर आप रोज़ रीडिंग देखते हैं वो पर्सन आपके साथ है, या तो आप पूजा कर रहे हैं या तो कोई स्पिरिचुअल कार्य कर रहे हैं। इस तरह के ड्रीम्स भी आपको नज़र आ सकते हैं। सो ये थी इस हफ्ते की अनएक्सपेक्टेड न्यूज़। होप आपको इस अनएक्सपेक्टेड से कुछ नॉलेज मिली हो। रीडिंग अगर आपसे रेजोनेट होती है आने वाले हफ्ते में ज़रूर से कमेंट सेक्शन में बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो ज़रूर लाइक करें। Thank you so much, bye bye.